तिताए बढूल का पडाई लगा context इल्ड़ो इल्ड़ोज़ जब भी कॉलिज ये इनियर्सिटी ऐक था दिखर होता है तो आपके मनमें वह जूआ जाँ इस आपके मनमें फ़ीज करलेज क dysfunction का रल्द की फिकली दॉसर को IT नहीं है तो उसको देख करके आपको अपने दिन याद आ जाते हैं ठीक इसी तरह आजकल एड्मिशन का दोर चल रहा है और जो स्टुडेंट अब तक स्कूल में रहे जिनोंने स्कूल की दहलीज को भी पार किया है और युनिवर्सिटी या कॉलेज के कैंपस में कदम रखने को बेताब है आतूर है यह कुछ चाओ है वहाँ पे कदम रखने का कि हम नए सपने लेकर के कुछ करेंगे लाइफ में विद्यारतियों को कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं कुछ मेजर पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है अगर स्टुडेंट्स इन पॉइंट्स पे ध्यान देते हैं तो उनकी जो कॉलेज लाइफ है इनवर्सिटी लाइफ है वो और ज़्यादा यादगार हो सकती है नकेवल वहाँ पे अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं बलकि और भी तरह का जो इंज्वाइमेंट है जहां पे जो ग्रूमिंग जिसको कहते हैं जहां पे उनको तराशा जाता है एक आवरोल डिवलेप्मेंट जो परसनलिटी में होता है उसका भी वहाँ पे आनंद उठा सकते हैं अगर उन्होंने इन मेजर पॉइंट्स को ध्यान में रखाएं सबसे पहले जहां भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं किसी विश्यों भी दयाले में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो यह जरूर देखें कि वहां की फैकलिटी कैसी है जिन लोगों ने आपको पढ़ प्लैनिंग जो है उनसे आप डिसकस भी कर सकते हैं अपना जो कोर्स आपको चुनना है उस समद्ध में उनसे काउंसलिंग गाइडेंस पर ले सकते हैं तो अगर संभाव है तो उस संस्थान तक आप पहुँचें और वहां की जो फैकलिटी है उससे आप मिलें ऑनलाइन भी प्रोफड के लियुक्त सकते हैं प्रोफाइल बहुत उनिवर्सिटी और वहां पर होती है वेबसाइट पर भी सकते हैं इसक्ति जो फैकलिटी जहां पे जितनी अच्छी होगी वही आपकी कर्येर को उतना चाक्व देगी तो विंग अ स्टूडेंट जहां पर बैड्मिश यहां आधारभूद धाचा आपने देखना है कि वहां पर रूम्स की इस तरह के हैं लैब्रेरी की इस तरह की हैं कंप्यूटर लैब जो आज की बहुत तकड़ी जरूरत है यानि जितनी भी तरह की सुविधाएं आपको उस कैमपस में चाहिएं बहुत जो बेसिक नीट्स जो है कि आपकी वहां पूरी हो रही है तो इन्फरा कैसा है ये भी आपको देखना चाहिए ये आपको पता लगेग वैब साइट पर देख सकते हैं विजिट करें तो ज्यादा बेतर रहेगा वैब साइट पे कई बार चीज अच्छे से नजर नहीं आती है या फू भू जैसी वह होती बार दिखाई नहीं जाती है तो अच्छा रहेगा कि आप कैमपस को विजिट कीजे Then, हर बच्चा चाहता है कि जिस विश्विद्याले मखविद्याले से उपढ़े तो वहां से सिख्षा ग्रेंड करने के बाद उसको अच्छी जोग मिले, अच्छी नोक्री मिले या वो खुद का अपना कोई काम शुरू करे तो एक बार अप मखविद्याले विश्विद्याले की जो प्लेस्मेंट है प्लेस्मेंट का स्टेटस क्या है वहां पर कोई कंपनी प्लेस्मेंट के लिए आती है क्या कोई टैस्ट होता है क्या intent scratch program क्या है या कोई M.O.U çaign उनुने किया है विकाज आपकी करियर की जो एडवांस्मेंट है, करियर की जो आपकी ग्रोथ है, उस लिहाद से यह जाना बहुत जरूरी है और साथ में ये ये भी बताता है, जो महावदयल ये, विष्वी दल है कि आप अधंशन लेने जा रहे हैं, वो कितना conscious है, वो कितना serious है आपको लेकरके अपनी students को लेकर कि क्योंकि जो अच्छे विष्वी दल होते हैं, महावदयल होते हैं वह अलग-अलग companies को अपने आइनवाइट करते हैं, internship programs भी होता है, MOUs भी sign करते हैं, और इसी वज़े से उनकी placement भी अच्छी होती है. जितना जरूरी infrastructure है, जितना जरूरी placement और faculty है, उतना जरूरी होता है ambience. Ambience मतलब previous. आप देखें, एक बहुत अलग-अलग विश्व इटेल हैं, जह पढ़ाई का महulsive आपको देखना होता है. विश्व इडेल हो सकता है, बहुत बड़ा नाम हो लेकिन वहुत पढ़ाई का कुई मह augmented हैं के नहीं, chem daugous आपको देखना होता है. तो यह देखना बहुत दूरूरी हो जाता है कि वहाँ academic या आपकी overall development के लिए कैसा परिवेश या कैसा माहौल है जिस course को आप करना चाहते हैं उस course के syllabus पर भी आप एक बार नजर डालें आपका महावी डाल है जिस दो भी course आप करने जा रहे हैं उसमें या विश्व भी डाल है उसका syllabus क्या रहेगा कैसे डिवाइड किया गया उसको थेड़ी कितने का रहेगा कितने practical exam है इन सब चीजों पर आप एक बार नजर डालने बिकूज आप उस subject से आने वाले दिनों में जूडने जा रहे हैं तो आपको इसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए ताकि पहले से आप preparation कर लें पहले आपका mindset कि किस तरह की चीज़ें आने वाले समय में करनी है थेहरी में क्या करना है असेस्मेंट के लिए कितना weight is रखा गया है तो यह सारी चीजें उसके लेबाई है उसको आप देख करके जाएं तो आपको एक mind makeup रहता है और आप updated रहते हैं आपके संस्थान की locality की उसकी connectivity की जिस विश्वी द्याले में अपनी दाकिला लिया है वो कितना connected है well connected है आपके घर से या transportation की हम बात करें या बस से ट्रेंस से हवाई जहाद से कैसे आप वहां पहुंचेंगे और कितना जल्दी आप हाँ पहुंच सकते हैं तो connectivity बहुत अगर उसकी है तो और जो दूसरी चीज है जो दूसरी जो basic needs है वो आपको पूरी करने में आप आसानी देएगी तो आपके संस्थान की जो एक तरह से locality है उसके जो कहां उस सिच्वेटिट है यह काफी depend करता है तो यह भी aspect आपको ध्यान में रखना चाहिए कि वह आपके college में पढ़ रहे हैं और साथ में आप यह भी देखें कि आपका जो course या आपका जो college है वो legal होना चाहिए वो मानेत अपराप्त होना चाहिए जो norms सारे government के पूरे करता हो ताकि later stage पे जा करके आपको किसी भी तरह की दिक्कत ना हो आपकी career में को issue ना हो because अगर आप वहाँ पेसे में बरबाद करते हैं और वो legal नहीं है यह वो सारे norms पूरे नहीं करता है तो आपकी जो time है वो बहुत बरबाद होगा time is money और आप समय जो अपना लगाएंगे संसाधन जो आप लगाएंगे वहाँ पर वेस्ट हो जाएगा इसलिए आप उसको check कर लें website पर चेक कर सक जोते हैं कि जिस संस्थान में आप दाखिला लेना जा रहे हैं वह कहां से अफिलेटीड है वह legal भी है के नहीं वह पर फ्रोड तो नहीं है और आप देखके जाते हैं कि बहुत चो इनिवरसिटी जैसी है जो फ्रोड होती है या फेक होती है उनकी लिस्ट भी जारी की जात जड़ा फीस पें ही कर सकता हर एक कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इसलिए आप यह देख लें कि वहां का फीस्ट्रक्चर क्या है फीस्ट्रक्चर पर भी नजर डालने बिकुज आपको इसको एक तरह से अरेंज करना होता है पेरेंट्स के लिए प्यासानी रहती है बहुत ब फीस बहुत ज़्यादा है तो आप कोशिश करें कि दूसरे संस्थान में ले लें पिकोज पहले वाली नीट्स वहां पे पूरी हो रही है तो फीस्ट्रक्चर पर भी अगर आप नजर डाल लें बिकोज कई बार संस्थान के हिसाब से फीस भी वेरी करते हैं इन सब पुएंट्स को ध्यान में रखते हुए अगर आप को देखलatt लेने का मन बना लेते हैं किसी existem बार आपके पास समय आNever begitu निकालना चाहिए तौए लेना चाहिए वहां वहाँ पर आपको जाना चाहिए और वहाँ आपके डिपार्टमेंट के जो पहले के स्टूरेंट हैं, जो आपके सीनियर हैं या पास आउट भी अगर आपको कोई मिल जाता है, तो वहाँ से एक फीडबेक जुरूर लें, कि जिस डिपार्टमेंट में में दाटाय लेने जा वहाँ पर फैकलिटी कैसी है, वहाँ पर किस तरह के अक्टिविटीज होती है, और मेरे को जो में मकसद के साथ में आया हूँ, उस मकसद को पूरा करने में ये डिपार्टमेंट मेरी कितनी मदद करेगा, वहाँ आपको एक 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 अच्छियल रिपोर्ट देंगे, वहाँ हुए हैं या आपसे आगे बढ़ रहे हैं भी next classes में तो आप उनसे पूछेंगे तो आपको genuine feedback मिलेगा तो dear students यह कुछ points हैं major points हैं जिनको आप जरूर ध्यान में रखना से यह किसी भी college या university में कदम रखने से एक खास बात आप ध्यान रखें यह आपके जिन्दगी के सबसे बहतरीन साल है जो college के तीन या उसके बाद में आप करते हैं पांच साल चैर से पांच साल जो आप के हैं एक तरह से आप golden एरा कह सकते हैं अपनी life का और इस सुरनीम काल को आप कभी भी गवाईएंगा बद अगर आप planning के साथ चलते हैं तो आप ने केवल अच्छी पढ़ाई करेंगे आपके overall grooming अच्छी होगी बालकि आप जो enjoy करना चाहते हैं हर तरीके का enjoy भी आप करेंगे लेकिन वो तब होगा जब आप एक balanced approach के साथ university या college campus में कदम रखेंगे तो यकिनन आपके सब्ड़ें जरूर पुरे होगे wish you all the best keep in touch आप देख रहे थे मास कुम जंक्शन जुड़े रहे हमारे साथ धन्यवार